दोस्तों रमायर में सभी राक्षसों का वद हो गया लेकिन सुर्पनक्खा का वद नए हुआ उसकी नाक और कान काटकर छोड़ दिया गया था वो कपड़े से अपने चेहरे को छुपा का रखती थी वहीं रावन के मर जाने के बाद वो अपने पती के साथ सुक्राचारे के पास गई और जंगल में उनके आस्रम में रहने लगी राक्षसों का वंस खत्म ना हो इसलिए सुक्राचारे ने शीव की अराधना की शीव ने अपना स्वरूप सिवलिंग सुक्राचारे को देकर कहा कि जिस दिन वैश्रव इस पर गंगा जल चढ़ा देगा उस दिन राक्षसों का नास हो जाएगा उस आत्म लिंग को सुक्राचारे ने वैश्रव मतलब हिंदूों से दूर रेगिस्थान में अस्थापित कर दिया जो कि आज अरब में मक्का मदीना में है सुर्पनखा जो कि उस समय चेहरा ढख कर रहती थी वो परंपरा को उसके बच्चें में पूरा निभाया आज भी मुस्लिम औरते चेहरा ढखी रहती हैं सुर्पनखा के वनसच आज मुसलमान कहलाते हैं क्योंकि शुक्राचारे ने कबीलों के गिरोग को बढ़ाना ये बात सब जानते हैं कि मुहमदी मुल रूप से अरब वासी हैं अरब देशों में सिर्फ रेगिस्तान पाया जाता है वहां जंगल नहीं है पेंड नहीं है इसलिए वहां मरने के बाद जलाने के लिए लकड़ी न होने के कारण जमीन में दफन कर दिया जाता था रेगिस्तान में हर्याली नहीं होती ऐसे में रेगिस्तान में हारा चटक रंग देखकर इंसान चला आता जोकी सूचक का काम करता था अरब देशों में लोग रेगिस्तान में तेज धूप में सफर करते थे इसलिए वहां के लोग सीर को ढखने के लिए टोपी पहनते थे जिससे कि बीमार ना पड़ें अब रेगिस्तान में न खेत थे न फल तो खाने के लिए वहाँ अनाज भी नहीं होता था इसलिए वहाँ के लोग जानवरों को कात कर खाते थे और अपनी भूख मिटाने के लिए इसे कुर्बानी का नाम दिया गया र एक ही कभीले के खाना बदोस थे इसलिए आपस में भाई भहन ही निकाह कर लेते थे रेगिस्तान में मूर्ती बनाने को मिटी नहीं मिलती थी इसलिए मूर्ती पूजा नहीं करते हैं खाना बदोस जीवन होने से एक जगा से दूसरी जगा जाना पड़ता था इसलिए कम व में इनकी दिन चर्या है बता दे कि अजमेर के ख्वाजा मुहिनुदीन चेश्टी को 90 लाख हिंदुओं को इसलाम में लाने का गवरा उप्राप्त है मुहिनुदीन चेश्टी ने ही मुहम्मद गोरी को भारत लूटने के लिए उक्साया और आमंत्रित किया था तो दोस्तों इस इसलाम धर्म की सच्चाई के बारे में क्या कहना चाहते हैं आप लोग की राय क्या है आप लोग हमें कमेंट्स करके जरूर बताए तो दोस्तों ऐसे ही और भी इंट्रेश्टिंग जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें